Hi friends, stock market में कॉमन इन्वेस्टर्स को हमेशा दो चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पहला ये कि अपना कॉमन सेंस यूज़ करें, दूसरा ये कि रोज़ नया सीखें और अपना एनालिसिस खुद करना सीखें। दोस्तों, अगर आप ये दो स्टेप्स फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए आपको प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने से कोई नहीं रोक सकता है और लॉन्ग टर्म में आप बहुत सारे मल्टीबैगर रिटर्न्स कमा सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं बैटरीज के क्षेत्र में एक ज़बरदस्त कंपनी जिसका नाम है hbl power system limited, और इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल, टेक्निकल और फाइनेंशियल एनालिसिस करके हम ये जानेंगे इस वीडियो के एंड तक। यकीनन हम ये जान जाएंगे कि किस प्रकार का रिटर्न आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या ये आपको बहुत बड़ा मुनाफा कमा के दे सकती है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आपको इसे लास्ट तक जरूर देखना है। और लास्ट में मैंने आपके लिए एक सरप्राइज भी रखा हुआ है कि फ्री में पोर्टफोलियो रिव्यू कैसे करवाया जाए। सो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखिए और इसे लाइक करना मत भूलिएगा। Let's begin Sagarnomics. सो दोस्तों, इस कंपनी के बारे में हम सबसे पहले ये जानते हैं कि कंपनी करती क्या है। तो देखिए, इस कंपनी को आप एक बार इसका बैकग्राउंड अगर देखेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि दोस्तों ये कंपनी बेसिकली बैटरीज में इन्वॉल्व है। बैटरीज का जो प्रोडक्शन है उसमें है। और अगर आप इसमें देखेंगे कि इसका जो ओवरऑल रेवेन्यू है उसका जो मेजर पोर्शन है वो बैटरी वर्टिकल से ही आता है, यानी 64% इसका जो रेवेन्यू है वो बैटरीज से आता है। ठीक है, अब बैटरीज में इसमें एक खास बात यह है कि दोस्तों बैटरीज की अलग-अलग कैटेगरीज होती है, जैसे लेड एसिड बैटरीज होती है और लिथियम आयन बैटरीज होती है। उसी तरह से एक बैटरी होती है निकल कैडमियम बैटरी, और उसमें ये दुनिया में सेकंड नंबर पर है, तो ये लीडर है एक तरह से उस फील्ड में। दूसरी बात यह है कि दोस्तों इसको कहां-कहां से ऑर्डर मिलते हैं, ये देखिए। पहला ऑर्डर डिफेंस वर्टिकल से, तो पहला टाइप की जो बैटरीज ये सेल करती है वो डिफेंस सेक्टर को करती है। और आपको पता ही है इंडिया का डिफेंस सेक्टर कितनी तेजी से ग्रो कर रहा है। हमें नए मिसाइल्स, नए एरोप्लेन्स जैसे तेजस हो गया, अग्नि, पृथ्वी, इस टाइप के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर बैटरीज की जरूरत पड़ती है। तो डिफेंस वर्टिकल से 24% इनके रेवेन्यू आते हैं। बड़ी बैटरीज जो है, जो आ, मैंने अभी बताया, उससे 64% रेवेन्यू है। और रेलवे की जो रेलवे से रिलेटेड बैटरीज हैं जो लोकोमोटिव में यूज होती है, उससे 10% रेवेन्यूज इनको आते हैं। तो इस प्रकार से रेवेन्यू कुल मिलाकर के इनका डाइवर्सिफाइड फील्ड से आता है, जो एक अच्छी कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो एक अकेले कस्टमर पर निर्भर नहीं है। अब अगर आप इसमें देखें, सो इनके जो टॉप कस्टमर्स हैं, जो बड़े कस्टमर्स हैं, उनसे 6% ऑफ द टोटल रेवेन्यू इनको हासिल होता है। और जो टॉप कस्टमर्स हाँ, तो एक जो सिंगल टॉप कस्टमर है उससे 6% रेवेन्यू आता है और बाकी के जो टोटल 5 कस्टमर्स हैं उनसे 19%, मतलब सिर्फ 6 कस्टमर्स टोटल इनको 25% ऑफ रेवेन्यू देते हैं। अगर बात करें तो दोस्तों इसमें अभी इसके पास लगातार ऑर्डर बुक्स बनती आ रही है और अभी 800 करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक इसके पास में ऑलरेडी है। और ये कहां-कहां से 47% of silver zinc, submarine and lithium batteries और 20% निकल कैडमियम बैटरीज की है और 10% TCAS और TMS type की जो रेलवे से रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स है और बाकी की जो बची हुई है वो लेड एसिड बैटरीज से रिलेटेड है। अगर हम देखें तो इसकी 80 कंट्रीज, कितना कितना बोला, 80 देशों में इसका बिजनेस है। तो ये वर्ल्ड वाइड एक ग्लोबल कंपनी है और कंपनी जो है वो स्कीम जो है ऑफ अमलगमेशन, तो ये शेयर्स को अमलगमेट यानी कि एक मिक्सिंग करने का काम, उस पर भी प्लान पे काम कर रही है। और इसके अलावा दोस्तों इसके डिटेल्स तो बहुत सारी है, लेकिन अब हम इसके फंडामेंटल्स पे नज़र डालते हैं। कंपनी की ओवरव्यू आपने देख ली, बैटरीज के क्षेत्र में काम करती है। अगर हम इसके फंडामेंटल्स को देखें तो आप ये देखिए कि 8000 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है कंपनी की और 289 की अभी प्राइस चल रही है, जो लगभग 50 हफ्ते, 52 हफ्ते की यानी साल भर की जो टॉप प्राइस है उसके लगभग आसपास में है। कंपनी का जो पीई है वो है 62, जबकि इंडस्ट्री का जो पीई है वो है 79.9, यानी थोड़ा सा अंडर वैल्यूड है। इसको आप मान सकते हैं कि इस इंडस्ट्री में जो कंपनीज है उसके मुकाबले में ये अंडर वैल्यूड है। अगर हम बात करें डिविडेंड यील्ड की तो दोस्तों ये डिविडेंड लगातार दे रही है और 0.16% इसकी डिविडेंड यील्ड है। प्रॉफिट, अब यहाँ एक इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा दोस्तों। एक खास बात क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आंकड़े तो हर कोई बोलता है, जो डेटा है वो तो सब सब जगह मिल जाएंगे, आप गूगल पे सर्च करो, आप इधर उधर वीडियोस में देखो कहीं भी, लेकिन डेटा का असली मतलब क्या है एक बिजनेसमैन की नज़र से वो पता होना ज़रूरी है। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो आप ये देखिए कि सेल्स जो है वो पाँच साल में सिर्फ माइनस थ्री पॉइंट वन परसेंट यानी सेल पाँच साल में कम हुई है, लेकिन प्रॉफिट की ग्रोथ हुई है 21%। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब दोस्तों ये हुआ सादा सीधा सा कि इन्होंने जहां कस्टमर्स जो ऐसे थे जो दुखी कर रहे थे इनको पैसा देने में या आनाकानी करते थे, उन कस्टमर्स को प्रोडक्ट सेल करना बंद कर दिया और इन्होंने सिर्फ प्रॉफिटेबल जो इन्वेस्टर जो कस्टमर्स है उन पे फोकस रखा ताकि वहां से प्रॉफिट मुनाफा अच्छा आए और टाइम पर आए। तो ये एक आप इसमें नतीजा निकाल सकते हैं। देखें तो आप प्राइस टू बुक वैल्यू जो है वो 8 टाइम्स, यानी कि महंगी तो है बट बहुत महंगी भी नहीं मान सकते। डेट टू इक्विटी बिल्कुल कंट्रोल में है, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ 86 करोड़ का डेट है, एंटरप्राइज वैल्यू 8000 करोड़ के आसपास की है, तो उसमें 86 करोड़ तो 1% होता है, यानी टोटल एंटरप्राइज वैल्यू का एक टका इसमें डेट है, तो आप उसकी चिंता बिल्कुल मत करिए। अगर हम बात करें नीचे, अगर देखें कि इस कंपनी में वैल्यू कितनी है, तो दोस्तों इसकी वैल्यू को एक बार जज करने की आ, हम लोग कोशिश करते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो ग्राफ है उसमें आप साफ तौर पे ये क्लियरली ये देख सकते हैं कि कंपनी हमेशा प्रॉफिटेबल रही है। मतलब जब 2000 ये मार्च 2020 के से दिसंबर 2020 का जो पीरियड था, ये कोविड वाला पीरियड था बेसिकली, उस दौरान भी ये नेगेटिव में नहीं गई है, मतलब कि प्रॉफिट कम हुआ है, डेफिनेटली कम हुआ है, बट ये हमेशा इसने प्रॉफिट दिया है। और उसके बाद से तो देखिए सितंबर 21 के बाद से लगातार प्रॉफिट इसका ग्रो करता जा रहा है, जो इस कंपनी की स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल को शो करता है। अगर हम इसके बाद में देखें कि इस कंपनी की जो इंडस्ट्री वाइज अगर देखें तो इंडस्ट्री में भी ये अपनी टॉप पर है। तो जो बैटरीज वाली इंडस्ट्री में उसमें कौन कौन सी कंपनी आती है, एवरेडी आ गई आपकी, पैनासोनिक एनर्जी आ गई, इंडोनेशनल। अगर आप इसमें ध्यान से देखें तो सबसे बड़ी मार्केट कैप वाली ये कंपनी है, यानी कि इसके पास में एक तरह से मोट है। मोट होता है कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ, यानी वो चीज़ जो आसानी से कॉम्पिटिटर मैच नहीं कर सके। अगर आप इसमें देखें बाकी डिटेल्स हमने देख ली, पायोस की स्कोर में थोड़ा इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है और उसकी क्या वजह है वो भी हम इसमें अभी देख लेंगे। बात करते हैं दोस्तों इसके प्रॉफिट एंड लॉस की और जो इन, इसके रिजल्ट्स हैं उनकी, तो आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि सेल्स जो है वो लगातार इसकी यहाँ 1500 करोड़ के आसपास थी और लगभग एक रेंज में चली है, कभी ऊपर हो गई कभी नीचे हो गई, और अब इसके बाद में सेल इसकी यहाँ इस जगह डाउन हुई है और उसके बाद थोड़ी थोड़ी बढ़ती जा रही है। पर इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि सेल का अगर ऊपर नीचे हुआ है, स्टिल इन्होंने मुनाफा अपना लास्ट में इंप्रूव किया है, यानी रिसेंटली जो आप फिगर्स देखेंगे तो इसका मुनाफा 13% पहुंच चुका है। अब मैं आपको इससे जुड़ी हुई एक जोरदार चीज बताता हूं कि आगे बढ़ेंगे इससे पहले आप ये देख लीजिए कि इसके बारे में जो रेटिंग एजेंसी है वो क्या कहती है। ये दोस्तों इसकी आइक्रा की जो रिपोर्ट है, केयर की रिपोर्ट है, और उसमें इन्होंने क्या कहा है, उसमें इन्होंने कहा है एक जगह पे, बाकी सारी चीज़ें तो मैं आपको बता ही दूंगा, बट इन्होंने क्या कहा है ये मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ पहले बता दूं। देखिए यहाँ क्या लिखा है दोस्तों इन्होंने कि रेटिंग सेंसिटिविटीज, अब ये कह रहे हैं कि रेटिंग बाद में रिवाइज भी हो सकती है और उसमें क्या क्या चीज़ होगी तो रिवाइज होगी। पॉजिटिव फैक्टर्स, अगर कंपनी इन पॉजिटिव फैक्टर्स को मीट कर जाती है तो रेटिंग इनकी इंप्रूव हो जाएगी। और एक अच्छा अपडेट दूं मैं आपको कि रिसेंटली इनकी रेटिंग इंप्रूव भी हुई है। अब इन्होंने रेटिंग एजेंसी ने क्या इनको कहा था, इन्होंने कहा था कि भाई आप return on capital employed 13% consistently अगर आप बना लोगे, ठीक है, तो आपको हम रेटिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। और अगर आप देखोगे तो इसने जो रिटर्न ऑन इक्विटी है, कैपिटल एम्प्लॉयड है, उस पर काम किया है और मुनाफा भी 13% से ऊपर आप साफ तौर पे देख सकते हो। आ, मैं आपको ये ज़रा बता देता हूँ कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है वो इन्होंने कितना दिया है इसके अंदर वो देख सकते हैं दोस्तों। इन्होंने 13.6% रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड शो किया है, जिससे कि जो रेटिंग एजेंसी ने जो इनको टारगेट दिया था कि भाई हम आपको अपग्रेड कर देंगे अगर आप ये टारगेट मीट करते हैं तो, तो इन्होंने ये मीट कर लिया है और ये अपनी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर रहे हैं साफ तौर पे। उसी की वजह है दोस्तों कि अगर आप देखेंगे, इस पर जाएंगे साइट पर, इसकी पर अगर एनएसई बीएसई की साइट पर जाकर के अगर देखते हैं इसमें, तो इन्होंने रिसेंटली जो इनकी क्रेडिट रेटिंग है वो दोस्तों इम्प्रूव हुई है। और क्या हुई है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर इन्होंने, ये कब की रेटिंग है, ये है 22 अगस्त 2023 की, बिल्कुल रिसेंट। और यहाँ पर इन्होंने इसको क्या कर दिया है, पॉजिटिव। आप देख रहे हैं क्यों पॉजिटिव कर दिया, क्योंकि जो रेटिंग एजेंसी ने कहा था वो इंप्रूवमेंट इन्होंने करके दिखाया है। अभी हम वापस इसी पर आते हैं तो आप समझ गए होंगे कि किस तरह से हम कंपनीज को एनालाइज करते हैं। और उसके बाद आप देखिए इसमें नीचे चलते हैं, बाकी सब चीज़ें ठीक है। कंपनी ने डिविडेंड लगातार दिया है और डिविडेंड भी कितना दिया है दोस्तों, 20% के आसपास, कभी ज़्यादा कभी कम। एक भी साल ऐसा नहीं गया जब इन्होंने डिविडेंड नहीं दिया है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। बाकी देखें आप इसमें अगर रेशियोज में बात करें तो इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमेशा से रहा है और बाकी जो कैश फ्लो है वो भी ठीक ठाक है। डेटर्स डेज जो है वो इन्होंने कम किए हैं और साथ में अगर आप देखो तो कैश कन्वर्जन साइकिल पहले 159 था, फिर ये बढ़ा है और ये 222 डेज तक पहुंच गया था, मतलब 246 डेज तक। यानी कि जहां आज आपने पैसा डाला बिजनेस में, फिर वो 246 डेज बाद में माल वाल बनना बिकना, उसके बाद वापस इनकी जेब में आता था मुनाफे के साथ। लेकिन रिसेंटली यानी 2023 में आप देखोगे तो इन्होंने इसको घटा के 188 कर, डेज कर दिया है, यानी 246 से सीधा 188। तो अब इनके पास में पैसा बिजनेस में लगा हुआ 188 डेज में वापस आ जाता है। तो ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है इस कंपनी का, जिससे कि इनकी रेटिंग और इनकी इन्वेस्टमेंट की जो स्ट्रेंथ है दोनों इंप्रूव हुई है। अब दोस्तों हम सीधा इसके जो बाकी पैरामीटर्स हैं उनको स्टडी कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो रेटिंग एजेंसी की जो रिपोर्ट थी वो मैंने आपको दिखा दी है और मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ कि इसमें इन्होंने रेटिंग एजेंसी जो है वो इनको कह रही है कि भाई ये टारगेट दिया। बाकी अदरवाइज रेटिंग एजेंसी ने इनको पहले कहा था, कब, आज से एक साल पहले 2022 में, कि भाई आप ना स्टेबल हो और अगर आप कुछ पैरामीटर्स को इंप्रूव करोगे तो आपको पॉजिटिव कर दिया जाएगा। तो अभी जो मैंने रिसेंट रिपोर्ट दिखाई उसमें आपने देखा कि इनको पॉजिटिव कर दिया गया है। That means company is working in a right direction. अब दोस्तों यहाँ हम लोग सीधा इनके टेक्निकल्स पे आते हैं और टेक्निकल्स की बात करें तो आप ये देख सकते हैं कि तीन मूविंग एवरेजेस उन्होंने आपस में यहाँ पे क्रॉसओवर दिया है। देखिए यहाँ मूविंग एवरेज जो है वो प्राइस से नीचे, प्राइस ऊपर है, कैंडल स्टिक्स ऊपर है और नीचे क्रॉस हुई है। तो दोस्तों ये देता है एक बाय सिग्नल।
और अप ट्रेंड की तरफ ये इशारा करता है। तो यानी अब जो ट्रेंड है वो क्या है, अप ट्रेंड। तो जो मैं आपको बता रहा हूं उस पॉइंट पर अगर आप देखोगे उसके बाद से लगातार प्राइस बढ़ती जा रही है और ये ऊपर की तरफ जाती जा रही है। तो कंपनी साफ तौर पे अप ट्रेंड में है और अगर आप देखेंगे तो up trend with high volume which is a very powerful signal. देखिए कभी भी किसी भी सिग्नल को देखना हो तो उसमें वॉल्यूम का बहुत बड़ा रोल रहता है। तो अगर ये अप ट्रेंड है तो कितना मजबूत है, इसको जानने का तरीका है कि वॉल्यूम कितना है। तो वॉल्यूम अच्छा, देखिए पहले ही जो वॉल्यूम था कितना कम था और अभी बहुत हाई वॉल्यूम के साथ में तेजी से ट्रेड कर रही है और अप ट्रेंड बना रही है। दैट मीन्स कंसिस्टेंटली ये ग्रो कर रही है कंपनी। अभी तक हाई हाईज बनाए हैं इसने, हायर लोज बनाए हैं और 45 डिग्री के आसपास का एक एंगल है जिसे मेंटेन कर रही है। So which shows that the company is moving in a right direction और ये कंटिन्यू होने के पूरे चांसेस साफ तौर पे इस चार्ट के हिसाब से दिख रहे हैं। और आप देखो ऑसम इंडिकेटर पॉजिटिव सिग्नल दिखा रहा है और आरएसआई जो है वो भी आपको थोड़ा सा ओवरबोट जोन में लेके जा रहा है, बट स्टिल जो इसकी डायरेक्शन है वो अपसाइड पे है। तो उम्मीद है कि दोस्तों ये आपको नजर रखनी चाहिए कि अगर कहीं पर इनका प्रॉफिट बुकिंग आती भी है तो भी वो एक मौका होगा जब आप इसमें कंसिडर कर सकते हैं। आगे अगर हम बात करते हैं दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में आप ये देखोगे तो इस कंपनी में दोस्तों जो प्रमोटर्स हैं उनके पास में तो 59% की क्लीन शेयर होल्डिंग है और एक रुपए का शेयर भी इन्होंने प्लेज नहीं किया है। दैट मीन्स सारा कंट्रोल मैनेजमेंट के पास में है। म्यूचुअल फंड्स ने कोई इंटरेस्ट इसमें नहीं लिया है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का कोई खास इसमें रो अभी शेयर होल्डिंग में इंटरेस्ट नहीं है। सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ लगाया है, किसने लगाया है, आपके हमारे जैसे कॉमन इन्वेस्टर्स ने। 38% जो शेयर होल्डिंग है वो कॉमन इन्वेस्टर्स की है। अगर आप नज़र डालें इसमें कि ट्रेंड क्या है, तो ट्रेंड देखेंगे कि एफ I Is ने शुरू में पैसा लगाया और 9% के आसपास इसमें शेयर होल्डिंग ली और फिर मुनाफा कमा के ऐसे नहीं निकले हैं। पिछले काफी दिनों से ये स्टॉक तेजी से भागता ही तो जा रहा है, तो फॉरेनर्स ने इसमें अच्छा खासा मुनाफा कमाया और वो इससे बाहर निकल गए। हो सकता है जब ये प्राइस कोलैप्स करे तो वापस से वो री एंटर करने की आ, का मौका जरूर ढूंढेंगे। सो दोस्तों ओवरऑल अगर आप ये देखेंगे तो कंपनी में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, कंपनी के अंदर किसी तरह की कोई टेक्निकली इश्यूज नजर नहीं आ रहे हैं, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो अच्छा है इनका। ये इनका प्रेजेंटेशन है जिसमें आप देख सकते हैं कि कंपनी कह रही है कि हमारे वर्टिकल्स बिल्कुल साफ है, हमारा बिजनेस प्लान एकदम क्लियर है और इस तरह से कंपनी का ओवरऑल अगर आप देखोगे तो बिजनेस एक पॉजिटिव डायरेक्शन को ही शो कर रहा है। दूसरी बात, बैटरीज की डिमांड आने वाले दिनों में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी बढ़ने वाली है, तो कंपनी के पास एक पूरा मार्केट खुला हुआ है इस चीज के लिए भी। सो, दोस्तों ओवरऑल ये एक प्रेजेंटेशन में ऐसा कुछ खास है नहीं, मैंने देखा था, बट एक जनरली आप देखो तो एक थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि भाई ये किस तरह से कौन सी इंडस्ट्री में कैसे काम कर रहे हैं, ये चीज़ है। आप यहाँ थोड़ा सा एक नज़र डाल सकते हो कि traditional low growth industrial batteries में, और देखो 25 में ये 23 एफ वाई ट्वेंटी थ्री के 959, फिर आगे 1060, उसके बाद इन्होंने प्रोजेक्शन दिए कि भाई हम इस इस तरह से बढ़ाएंगे और ये हासिल करने के लिए 37 करोड़ रुपए की केपेक्स भी करने हैं।
कैपिटल एक्सपेंडिचर, कोई मशीन मशीनरी या कोई फैक्ट्री वैक्ट्री वो वो सब लगाने के लिए जो होता है उसे कैपेक्स बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, इनका एक एबिटा है, अभी का जो एबिटा है वो शो कर रखा है और आगे इनका क्या टारगेट है वो भी ये शो कर रहे हैं। बाकी स्ट्रेंथ वगैरह आप आराम से देख सकते हैं, जब भी टाइम मिले इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। ओवरऑल जो है कंपनी उसका मैंने एनालिसिस कर दिया है। उम्मीद है कि दोस्तों ये एनालिसिस आपको काफ़ी यूजफुल महसूस हुआ होगा। आपको कैसा लगा आ, यकीन तौर पर आप ज़रूर जान गए होंगे कि कंपनी कितनी प्रॉफिटेबल आगे होने के चांसेस हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों कमेंट करके मुझे बताइए और कुछ और इंप्रूवमेंट आप चाहते हैं वो भी मुझे बताइए। साथ में अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को। और हाँ, अब मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ जिस चीज़ के बारे में हम पहले बात करने वाले थे। सबसे पहली बात तो ये है कि दोस्तों आप ये बताइए मुझे कि जब हमारी और आपकी एक दोस्ती होनी शुरू हुई, मैंने अपनी मित्रता का हाथ आपके लिए बढ़ाया है, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके आप भी तो अपनी मित्रता का हाथ बढ़ाइए, तभी तो ये दोस्ती आगे बढ़ेगी। मैं अपनी पूरी शक्ति लगा दूंगा जिससे कि आपको प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनाने में अच्छी कंपनीज का रिव्यू करके आपको शेयर करता रहूं, पर मेरा हौसला बढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। दूसरा दोस्तों ये है कि कई मेरे मित्र जो हैं उनकी का कमेंट आता है कि सर सुजलॉन एनर्जी पर वीडियो बना दो, आप वेदांता पे बना दो, इसके अलावा काफ़ी और कंपनीज है, इस पर बैंक्स में एच डी एफ सी पे बना दो, इस तरह से काफ़ी है, टाटा मोटर्स पे बना दो। तो दोस्तों मैं ये कहूँगा कि इन सब के वीडियोस बने हुए हैं और आपके लिए एक अच्छा काम मैंने किया है कि वो सारी प्लेलिस्ट आपको कमेंट सेक्शन में जो टॉप कमेंट है उसमें मिल जाएगी, लास्ट में एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, आई बटन पे मिल जाएगी और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप कहीं भी क्लिक करके वो सारी प्लेलिस्ट देख सकते हैं और रोज आप वीडियोस देखिए। मैं कहता हूँ टू एक्स की स्पीड में देखिए, लेकिन पूरा देखिए वीडियो को ताकि आप समझ सकें कि आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। और कोई भी शेयर खरीदने से पहले उस शेयर का वीडियो अगर रिसर्च किया हुआ है तो वो ज़रूर देख लें, ये ताकि आपको धोखा ना हो किसी तरीके का। तीसरी चीज़ ये है दोस्तों, कुछ लोगों ने मेरे को ये कहा, मेरे मित्रों ने, कि भाई आप ना आ, हम सीरियसली सीखना चाहते हैं आरएसआई इंडिकेटर कैसे काम करता है, फंडामेंटल्स कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों 10-15 मिनट के वीडियोस में वो तो समझाना पॉसिबल यहाँ है नहीं, उनके लिए एक अलग से सेपरेट कोर्स बना रखा है, वो भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और इसमें मिल जाएगा, कमेंट में, फर्स्ट कमेंट में, पिंड कमेंट में। आ, एक जो लास्ट में मैं आपको कह रहा था कि आप फ्री में पोर्टफोलियो रिव्यू कैसे करवा सकते हैं, तो दोस्तों ये ग्यारह हजार रुपये की सर्विस है और आप इसको फ्री में जीत सकते हैं। और उसका सिंपल तरीका है कि जो फर्स्ट कमेंट, जो पिंड कमेंट है जो टॉप पर रहता है, उसमें एक लिंक है, आप वहां जाके उस लिंक पर और अपना जो अभी का पोर्टफोलियो है उसका एक स्क्रीनशॉट सबमिट कर दीजिए।
उसको हमारी टीम उनमें से लकी विनर्स को निकालेगी। हर हफ्ते तीन लकी विनर्स हम निकालेंगे, उनमें से जो अगर आपका नाम आता है तो दोस्तों पूरा पोर्टफोलियो फ्री में रिव्यू किया जाएगा आपका, और आपको पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा क्या करना है क्या नहीं करना है। पूरी रिपोर्ट आपको फ़ोन पर भी बताई जाएगी। तो दोस्तों, और आपका अगर नाम सेलेक्ट होता है तो आपका नाम अनाउंस किया जाएगा आने वाले वीडियोस में। तो मौका मत चूकिए, बहुत अच्छा मौका है और आप ज़रूर फ़ायदा उठाइए। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको काम अच्छा लगा होगा। मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में। और हाँ, सब्सक्राइब किया, बेल आइकन ऑन किया, वेरी गुड। और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के, पता नहीं किसके काम आ जाए। और hbl में तो बहुत सारे दोस्तों ने क्वेरी भी डाली है, तो ज़रूर आप अपने दोस्तों को शेयर करिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।